नमस्कार दोस्तों, पेनी स्टॉक की सीरीज में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों मात्र 35 पैसा, हालांकि इस कंपनी को हम लोग ट्राई कर रहे हैं स्टार्टिंग से ही बाई करने के लिए, लेकिन कहीं ना कहीं बाई करने के लिए ये चांस नहीं दे रहा है। तो और कौन सा ऐसा ट्रिक है जिसे हम लोग आजमा करके इस कंपनी को कल बाई किया जा सकता है? तो दोस्तों वो ट्रिक मैं लेकर के आया हूं और उस ट्रिक से देखने वाले हैं। अगर इस कंपनी का आप सबको पता है इस कंपनी का नाम क्या है, जी हाँ दोस्तों, इस कंपनी को मैं कब से ट्रैक करके आ रहा हूं, तो थोड़ा सा इस कंपनी को देख लीजिएगा। और फ्रेंड्स यहां पर मैं आपको आपके अपने यूट्यूब चैनल Penny Baba के मतलब यूट्यूब चैनल पर लेकर के आऊं, तो यहां पर हम लोगों ने सबसे पहले इस कंपनी को यहां पर देखिएगा, इस कंपनी का पूरा का पूरा फंडामेंटल में बताया था और कब, 4 या 5 दिन पहले की बात है, यहां पर मैंने बता दिया था और उसी दिन से ट्रैक करें हम लोग इस कंपनी को। और आज के डेट में कहीं ना कहीं बहुत ही तेजी से ऊपर डे बाय डे जा रहा है, चांस नहीं दे रहा है बाई करने के लिए। हम लोगों ने कई हथकंडे अपनाए, लेकिन मुझे ऐसा लगता है जो एक और हथकंडा है उसे अपनाना पड़ेगा। अब देखते हैं कि कल जब कल जब मार्केट ओपन होता है दोस्तों, मार्केट ओपन होने के बाद से क्या ये हथकंडा हमें चांस, मतलब जब भी मार्केट ओपन होता है फ्रेंड्स तो वहां पर क्या हमें ये चांस देता है बाई करने के लिए कि नहीं देता है, तो उस ट्रिक को भी देता हूं। और फ्रेंड्स उस ट्रिक को भी हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, आपका अपना यूट्यूब चैनल Penny Baba को एक बार सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिएगा, ताकि जैसे मैं पेनी स्टॉक के आ, लेकर के वीडियो आता हूं नोटिफिकेशन आपको मिले। और फ्रेंड्स आपके रिक्वेस्ट पे अर्नव फैशन का मैंने पूरा का पूरा फंडामेंटल बता दिया हूं, तो इसमें अगर किसी को भी फ्रेश बाइंग की अपॉर्चुनिटी लेनी हो तो कहां पर लेना है, या जो लोग बाई करके रखे हुए हैं कहां पर उनको बाई करना चाहिए या कहां पर निकलना चाहिए या और उसमें ऐड करना चाहिए, ये सारी चीजें हैं दोस्तों। तो दोस्तों अब बिना देर किए हुए मैं आ जाता हूं यहां पर, और कंपनी का नाम आप सबको पता है, इस कंपनी का नाम क्या है, लेकिन जो ट्रिक आज हम लोग देखने वाले उस ट्रिक, तो दोस्तों इस कंपनी का नाम है ces ltd. जी हाँ दोस्तों, C S, C S limited की मैं बात कर रहा हूं और मात्र 35 पैसा का स्टॉक। फ्रेंड्स विश्वास मानिए कि इसमें हमें खोने के लिए, खोने के लिए क्या है, मात्र 35 पैसा खोने के लिए है। लेकिन जिस तरह से इसका बुक वैल्यू कितना है, 35, अराउंड 35 या 37 इसका बुक वैल्यू है। अगर ये 35 या 37 पहुंच जाता है, ठीक है, पहुंच जाता है, तो हमारे एक हजार ही, एक हजार ही कितना हो जाएगा, 35 टाइम्स तक का ये मल्टीपल स्टॉक जो है रिटर्न दे सकता है। तो हमें, जब हमें पता है कि मात्र इसका प्राइस 35 पैसा पर चल रहा है, तो डेली हमें डेली हमें ट्राई करने में क्या जाता है, डेली हम ट्राई करेंगे कुछ ना कुछ। आज ये ट्रिक यूज किए, कल के दिन अगला कोई ट्रिक यूज करेंगे, परसों के दिन कुछ और ट्रिक यूज कर लेंगे। हमें क्या करना है, हमें इस स्टॉक को एनी how by करके पोर्टफोलियो में रखना है। क्यों रखना है दोस्तों पोर्टफोलियो में, आखिर ऐसी क्या वजह है इस कंपनी के? तो दोस्तों सबसे पहले इस कंपनी को अगर आप यहां पर देखेंगे तो ना तो ये कंपनी, अ, जीएसएम लिस्ट में है, ना ही ये कंपनी ईएसएम लिस्ट में है, पूरी की पूरी फ्री है दोस्तों यहां पर। तो और दूसरा चीज यहाँ पर अगर हम फंडामेंटल में देखें, फंडामेंटल ऑलरेडी मैंने बता दिया था, लेकिन आखिर ऐसा क्या है इस फंडामेंटल में हम लोग इसको बार-बार देखे जा रहे हैं, बार-बार देखे जा रहे हैं। तो सबसे पहले जो फंडामेंटल में हमें वो निकल करके आता है वो इसका हमें सता रहा है बुक वैल्यू। क्यों ना अगर ये तीस पैंतीस, तीस पैसे, पैंतीस पैसे, चालीस पैसे, पचास, मैं कहता हूं एक रुपया पर बाई होगा, दो रुपये पर तो बाई होगा ना होगा। तो हमें डेली ट्राई करने में क्या जाता है, ट्रिक यूज करेंगे। देखिए बुक वैल्यू सैंतीस रुपया, अब वही मैंने बताया था ऑलरेडी कि सैंतीस रुपया मार्केट कैप की बात करें तो एक वन पॉइंट टू एट करोड़, लेकिन रिजर्व की बात करें तो एक सौ एक करोड़ का रिजर्व है दोस्तों। वहीं डेप्थ की बात करें तो डेप्थ फ्री कंपनी, प्लेजिंग की बात करें प्लेजिंग है नहीं, प्रमोटर होल्डिंग के स्टेक की बात करें चौहत्तर परसेंट, तो क्यों ना हम डेली ट्राई करें, डेली ट्राई करेंगे। तो दोस्तों अब मैं बिना देरी, देर किए हुए आते हैं, ज़्यादा घुमा फिरा करके नौ करना है तो यहाँ पर अब अगर मैं इसको ऊपर लेकर के आऊं, देखिए ये कंपनी का नाम हो गया, यहां पर आपको दिख रहा है ces ltd। अब इसे हम बाई करने जा रहे हैं। मान लीजिए मार्केट तो अभी बंद है, तो मार्केट बंद, बंद में हमको और कौन से तरीके हैं। सबसे पहले तो हम लोगों ने A M O, A M O order लगा करके देखा, कहीं ना कहीं नहीं हो रहा है एग्जीक्यूट। वहीं दोस्तों अब इसमें हो क्या रहा था कि जिन लोगों ने भी एएमओ ऑर्डर लगा रहे हैं तो एएमओ ऑर्डर में कहीं ना कहीं मार्केट जो है रहता है ना, ये market order, market order automatic ही आ जाता है। तो एएमओ में अब एएमओ ऑर्डर कब लगाना है, हमें नौ बजे से स्टार्ट कर देना है, ठीक है। या तो एएमओ ऑर्डर तो हम अभी भी लगा सकते हैं, अभी भी लगाएंगे, और कल जब मंडे के दिन मार्केट ओपन होगा तो वहां पर जैसे ही इसमें थोड़ा बहुत भी सर्किट खुला तो एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो दो चीजें हैं। तो सबसे पहले अभी तक हम लोग क्या कर रहे हैं, मार्केट ऑर्डर से ट्राई कर रहे हैं, लेकिन अब हमें क्या करना है, अब हमें इसे लिमिट ऑर्डर पर ट्राई करना है। तो दोस्तों सबसे पहले लिमिट ऑर्डर में हमें किस तरह से करना है, देखिए यहाँ पर मान लीजिए मैं दस क्वांटिटी कर लिया, लॉन्ग टर्म ऑटोमेटिक आ गया रेगुलर में, और मार्केट ऑर्डर पर नॉ क्लिक करके हम लोग लगाएंगे लिमिट ऑर्डर पर लगाएंगे, और लिमिट ऑर्डर पर ये मान लीजिए पैंतीस पैसा ये चल रहा है, ठीक है। तो अगले दिन हमें पता है ये एक एक पैसे भाग रही है, जब इस जैसे जैसे इसका प्राइस ऊपर चलता चला जाएगा तो हमें क्या करना है कि इसका जो है सर्किट धीरे धीरे बढ़ता चला जाए। एक पैसे है, कल दो पैसे पे, कल तीन पैसे पे, पाँच पैसे पे, इस तरह से इसका सर्किट बढ़ता चला जाएगा। तो हमने लिमिट ऑर्डर में लगाया। अब हमें करना क्या है कि हमारे पास दो से तीन डीमेट अकाउंट होने चाहिए और आप सबको पता है कि एक डीमेट अकाउंट कभी भी अपने पास नहीं रखना चाहिए, कम से कम दो से दो से तीन डीमेट अकाउंट ओपन होना चाहिए अपने पास। क्यों होना चाहिए, रीजन मैं बता देता हूँ। मान लीजिए अगर आप किसी स्टॉक को फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी को बाई करके रखे हुए हैं और आपको इंट्राडे में या निफ्टी बैंक निफ्टी में कोई दिख गया, अरे आज तो मोमेंटम इसमें हो ही जाएगा और पैसे नहीं रहता है क्योंकि स्टॉक में लगा करके रखते हैं, तो स्टॉक को बेच देते हैं। बेचने के बाद से हम आ जाते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में या स्टॉक में इंट्राडे में बाई कर लेते हैं और वो भी कहीं ना कहीं गड़बड़ हो ही जाता है। तो हमें क्या करना है, हमारे पास दो से तीन डीमेट अकाउंट ओपन होना चाहिए। तो उसके लिए मैंने उसका भी जुगाड़ है दोस्तों। देखिए ये अपना TELEGRAM CHANNEL है, यहाँ पर मैं सारा कुछ Nifty bank Nifty short term long term news सारा कुछ अपडेट करते रहता हूँ। तो सबसे पहले आप TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कीजिएगा और उसके बाद से यहाँ पर अकाउंट ओपनिंग के लिंक भी डाला हूँ, तो आप जिसमें चाहिए अकाउंट ओपन कर सकते हैं। एडवांटेज मैं आपको बताता हूँ, अगर आप मेरे अंडर अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको वीआईपी चैनल में ऐड करूंगा, जहां पर ये बहुत सारे ऐसे ट्रिक्स हैं, एक ही ट्रिक्स नहीं है, बहुत सारे ट्रिक्स हैं, एक ही पेनी स्टॉक नहीं है, बहुत सारे ऐसे पेनी स्टॉक्स हैं जिनका कब खुलने वाला होता है अपर सर्किट, उस टाइम पे मैं अपडेट करता हूं। आप देखे होंगे बहुत सारे स्क्रीनशॉट मैं अपने टेलीग्राम पर अपडेट करता हूं, पोस्ट करता हूं। क्यों करता हूं? क्योंकि हम लोग बाई कर लेते हैं और बाई करने के बाद से वही स्क्रीनशॉट जब प्रॉफिट में आता है तो हम लोग पोस्ट भी करते हैं। तो दोस्तों ये हो गया हमें दो या तीन डीमेट अकाउंट ओपन करने के एडवांटेज। अब बिना देर के हुए टेलीग्राम पर जाकर के डीमेट अकाउंट ओपन जरूर कीजिएगा और वहां पर मेरा फोन नंबर है, वहां पर मेरा टेलीग्राम आईडी है, वहां पर मेरा व्हाट्सअप नंबर है, सब कुछ आपको मिल जाएगा दोस्तों। आप मुझे बिंदास मैसेज कर सकते हैं। आइए, तो हमने यहां पर देखा कि जब ये एक एक पैसा एक एक पैसा जा ही रहा है तो क्यों ना थोड़ा सा इसको ब्रेक किया जाए, या तो इसे एक पॉइंट मान लीजिए कल छत्तीस पर खुलेगा और हम पैंतीस पर लगा करके रखें तो इसे छत्तीस पर लगाया जाए एक बार, ठीक है, या छत्तीस पर जब पैंतीस पर है तो पैंतीस पॉइंट फाइव, ये पैंतीस पॉइंट फाइव आएगा ही नहीं क्योंकि ऑलरेडी जीरो पॉइंट फाइव, तो एक पॉइंट ऊपर मान लीजिए हमें अब कल लगता है कि छत्तीस पैसे पर खुलेगा तो छत्तीस लगाएंगे और जो ऑर्डर लगेगा वो ऑर्डर लिमिट ऑर्डर में पहला ट्राई करना है दोस्तों, लिमिट ऑर्डर में, क्योंकि मार्केट ऑर्डर में अगर आप ट्राई कर लिए होंगे नहीं हो रहा है तो लिमिट ऑर्डर में ट्राई कीजिए। लिमिट ऑर्डर में भी अगर ट्राई नहीं होता है तो और भी कुछ है। सबसे पहले मंडे को हम लोग देखने वाले हैं कि क्या ये ट्रिक हमारे पास काम करती है कि नहीं करती है। अगर कर गई ना दोस्तों तो ध्यान, ध्यान दीजिएगा कि अगर ये, मतलब मैं बार बार बोल रहा हूं कि इसमें खोने के लिए कुछ है ही नहीं, लेकिन पाने के लिए हमें बहुत कुछ है, तो ट्राई हमें करते रहना है दोस्तों। देखिए अब कहते हैं ना कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, तो हम लोग हार मानने वालों में से नहीं है दोस्तों, ट्राई जरूर करेंगे। तो इसी के साथ लेता हूं विदा फ्रेंड्स, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और इसके पहले अभी जस्ट पांच मिनट पहले दोस्तों सात पेनी स्टॉक को डाला हूं, उसको भी एक बार जरूर देखिएगा। उसमें दो ऐसे एथेनॉल बनाने वाली पेनी स्टॉक को डाला हूं जो आपको एक बहुत बढ़िया रिटर्न देगा। तो दोस्तों इसी के साथ लेता हूं विदा, और चलते चलते आप सभी का दोस्तों धन्यवाद देता हूं कि आप लोग इतना प्यार देते हैं मुझे। Thank you दोस्तों।